सुपॉल जिले में निस्पक्ष और भैमुक्त विधानसभा चुनाव पूले कर एजसबी के कमांडेंट ने इंडो नेपाल सीमवर्ती क्षेत्र सतना बॉर्डर इलाके के ग्रामीडों के साथ जागरुकता बैग्ठक की इस दोरान पैतालिसभी बटालियन के कमांडेंट एज के गुपता ने सुच्छ वातावरन में निस्पक्ष चुनाव कराने और सीमवर्ती क्षेत्र के अपरादियों और तसकरों पर नकेल कसने के लिए विसरित रूप से चर्चा की कमांडेंट ने बताया कि अंतरास्ट्य खुली सीमा पर अवैद, घुसपैट, शराब और हत्यार तसकरी सहित संदिग्द की आवाजाही एक चलेंज है जब तक सीमवर्ती इस्थानी लोग देश के प्रती जागरुक और अवैद चीजों पर निगाह नहीं रखेंगे तब तक बॉर्डर पर ऐसे अवैद गत्विद्यों को रोकना संभव नहीं है क्योंकि अंतरास्ट्य खुली सीमा पर हर कदम, हर जगह, पोर्स या पुलिस उपलब्द नहीं है तब तक हर चीज को रोकना संभव नहीं है क्योंकि हर कतम पर फोर्स या पुलिस उपलब्द नहीं है इसलिए अस्थानिये जनता को स्वच्छ चुनाओ के लिए जागरुक करना जिरूरी है वही इस मौके पर मौझूद सीमा वर्तिक ग्रामीडों ने हर तरह का सहयोग देने का भरुचा देने की बात बताया क्मांडेंट साहब के द्वारा बताया गया कि इस चुनाओ में आप लोग का भी साभागरुक के लिए जो भी हम लोग को अनलेगल चीज पता चलेगा हम लोग आकर के केम में बताएंगे लेकि हम लोग को कमांडेंट साहब के द्वारा बताया गया कि इस चुनाओ में आप लोग का भी साभागिता होनी चाहिए क्योंकि ओपेन बॉर्डर है और हमारी फाउज जो है उसी सिमित संख्या है अगर आप लोग सायोग करते हैं आप लोग द्वारा कंसस रहिएगा त चुनाओ को लेकर पुलिस प्रशासन अलड है जिसको लेकर नेपाल के हर एक सीमवर्थी बॉर्डर आउट पोस्ट एलाके में जाकर स्थानिय लोगों को जागरू किया जा रहा है ताकि आगमी विधानसुबा चुनाव में अजिनभी व्यक्ति, आम्स तसकर, शराब तसकर, सहित, अन्य गतिवीदी पर लगाम लगाकर निस्पक्ष भयमुक्त चुनाव कराए जा सके सुपॉल से सुभाश चिंद्रा की रिपोर्ट